Hello friends, welcome back my channel. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे फेस पैक बनाकर दिखाऊँगी जो बहुत ही इजी हैं, लेकिन इजी होने के साथ साथ ये बहुत ही बेनिफिशियल भी हैं और ये वैसे तो हर किसी की स्किन के लिए बहुत अच्छे हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम सिर्फ लड़कों की यानी कि बॉयज़ की बात करेंगे। फ्रेंड्स, आजकल सिर्फ गर्ल्स ही नहीं बल्कि बॉयज़ अपने रूप को लेकर काफ़ी चिंता में रहते हैं। ये हर तरह से खूबसूरत दिखने चाहिए। स्किन का रंग भी एक ऐसा कारक है जो आपको भीड़ में सबसे अलग करता है। वैसे तो बाजार में बॉयज़ के लिए गोरा होने के कई क्रीम्स और लोशन उपलब्ध हैं, पर ये सब त्वचा के लिए फायदेमंद नहीं होते हैं। अगर आपकी त्वचा सेंसिटिव है तो आपको सब कुछ छोड़कर सिर्फ घरेलू नुस्खे अपनाने चाहिए। ये घरेलू नुस्खे काफी प्रभावी होते हैं और आपको किसी किस्म का साइड इफेक्ट भी नहीं पहुंचाते। फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में बॉयज के गोरे होने के कुछ ऐसे ही नुस्खे बताएँगे। फ्रेंड्स, एक समय था जब मर्दों को सजने संवरने की बिल्कुल भी ज़रूरत महसूस नहीं होती थी और उन्हें सारी दुनिया काफ़ी सराहती भी थी, पर आजकल पुरुष और महिलाएँ दोनों ही कंधे से कंधा मिलाकर हर क्षेत्र में आगे बढ़ रहे हैं। एक अच्छे ना दिखने वाले व्यक्ति को समाज में काफी अलग नजरों से देखा जाता है। आप बाजार में मौजूद उत्पादों का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर घरेलू नुस्खों का प्रयोग इन सब चीजों से काफी ज्यादा अच्छा होता है। ये त्वचा के लिए काफी सुरक्षित और प्रभावी होते हैं। फ्रेंड्स, आप आज ही इन घरेलू नुस्खों का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, चेहरा इंसान के व्यक्तित्व का आईना होता है। जितने अच्छे से इसे सजाया संवारा जाता है, यह उतना ही आपके आत्मविश्वास को बढ़ा देता है। त्वचा की अच्छी देखभाल उसकी रंगत बढ़ाती है। घरेलू उपचार के साथ साथ बाजार में कई तरह के ब्यूटी प्रोडक्ट मौजूद हैं जो खासकर बॉयज के लिए गोरा होने के लिए बनाए गए हैं, जिनके द्वारा आप अपनी स्किन को और भी अच्छा सा लुक दे सकते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपसे two step face pack share करूँगी, तो फ्रेंड्स आप लास्ट तक मेरी वीडियो पर जरूर बने रहिए। फ्रेंड्स, ये फेस पैक आपकी स्किन से जुड़ी हर समस्या को दूर करेंगे। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आपने अपने घरों में स्किन को निखारने के लिए मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल होते हुए कई बार देखा होगा। वैसे तो अधिकतर गर्ल्स इसका इस्तेमाल करती हैं, पर बॉयज भी चेहरे की रंगत निखारने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको एक बाउल में दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी लेना है और नेक्स्ट हमें इसमें दो चम्मच चंदन पाउडर यूज करना है और दो चम्मच गुलाब जल मिलाकर अच्छे से मिक्स करना है। फ्रेंड्स, गुलाब जल का यूज आप दो चम्मच से ज़्यादा भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसका एक स्मूथ पेस्ट बनाना है हमें यहाँ पर। अच्छे से मिक्स करना है सारे इंग्रेडिएंट्स को इसमें।
देखिए फ्रेंड्स, इसका कितना अच्छा स्मूथ पेस्ट बन गया है। अब इस पेस्ट को आप अपने फेस पर और नेक पर अच्छे से अप्लाई कीजिए। फ्रेंड्स, मैंने इसमें मुल्तानी मिट्टी का यूज़ किया है। मुल्तानी मिट्टी सौंदर्य निखारने का सबसे सस्ता और आयुर्वेदिक नुस्खा है। मुल्तानी मिट्टी सभी प्रकार के फेस पैक का बेस होती है। इसकी सहायता से आप अपने रूप को निखार सकते हैं, आकर्षक बना सकते हैं। मुहासों की समस्या से परेशान लोगों के लिए मुल्तानी मिट्टी सबसे कारगर इलाज है, क्योंकि मुल्तानी मिट्टी चेहरे का तेल सोख लेती है, जिससे मुहासे सूख जाते हैं। साथ ही यह चर्म रोग को दूर करने एवं त्वचा को मुलायम रखने में बहुत सहायक होती है। मुल्तानी मिट्टी में कई प्रकार के मिनरल जैसे magnesium, quartz, silica, iron, calcium, calcite आदि पाए जाते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट इसमें मैंने चंदन पाउडर यूज किया है। चंदन पाउडर हमारे चेहरे के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं जो हमारे चेहरे को बूढ़ा होने से बचाते हैं, यानी कि हमारे चेहरे पर जो भी एजिंग साइन आ जाते हैं, हमारे चेहरे पर बुढ़ापा नजर आने लगता है, उसे चंदन पाउडर रोकता है, ढीले स्किन को टाइट करता है और इसके अंदर हर्बल एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो जो हमारे चेहरे को हमेशा यंग दिखाने में हमारी काफी मदद करता है। इसके अलावा अगर आपको सनटैन हो गया है, उसे ठीक करने में भी ये मदद करता है। और मैंने इसमें गुलाब जल का भी यूज किया है। फ्रेंड्स, गुलाब जल में एंटी इन्फ्लेमेटरी व एंटीऑक्सीडेंट जैसे कई गुण पाए जाते हैं जो त्वचा के लिए बेहद लाभकारी हैं। गुलाब जल के प्रयोग से त्वचा में नमी बरकरार रहती है, जिससे स्किन स्मूथ व निखरी हुई नजर आती है। फ्रेंड्स, कुल मिलाकर मैंने इस फेस पैक में जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज किए हैं वो लड़कों की स्किन की हर तरह की प्रॉब्लम को दूर करेगा। साथ ही ये नुस्खा आपको एक अलग ही लुक देगा। तो फ्रेंड्स, इस फेस पैक को आपको 15 से 20 मिनट के लिए लगाकर रखना है और ये जब 15 से 20 मिनट बाद सूख जाए तो इसको आपको नॉर्मल पानी से धो लेना है। फ्रेंड्स, इस नुस्खे का यूज आप हफ्ते में 3 से 4 बार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ, यानी दूसरे स्टेप की तरफ। फ्रेंड्स, ये जो फेस पैक है ये आपकी स्किन को टाइट करने के लिए, यानी कि आपकी जो चेहरे पे झुर्रियां हैं उसको खत्म करने के लिए बहुत ही कारगर। फ्रेंड्स, अगर आपके चेहरे पर, गले पर, बाहों पर झुर्रियां पड़ गई हैं तो आप अंडे को सौंदर्य प्रसाधन के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके त्वचा के रोम छिद्रों का आकार बड़ा है या आपकी त्वचा काफी ढीली सी दिखती है तो, तो आप अंडे के सफेद भाग के इस्तेमाल से त्वचा की सभी समस्याओं का इलाज कर सकते हैं। इसके लिए आपको अधिक रुपए खर्च करने की भी जरूरत नहीं है और आप घर पर ही स्किन की सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमें एक बाउल लेना है, उसमें एक अंडे की सफेदी यानी कि एग वाइट को निकालना है। फ्रेंड्स, अब हमें इस एग वाइट में कुछ बूंदे लेमन की डालकर ऐड करना है। इस फेस पैक को अच्छे से हमें मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इस फेस पैक को आँखों के हिस्से छोड़कर पूरे चेहरे पर, बाहों पर और गले पर लगाएँ। फ्रेंड्स, इसमें मैंने नींबू का यूज़ किया है। इसमें विटामिन सी और विटामिन बी काफ़ी मात्रा में होता है। ये हमारी त्वचा की खूबसूरती को बढ़ाने में काफ़ी उपयोगी सिद्ध होता है। डेड स्किन और ब्लैक हेड्स को साफ़ करने के साथ ही यह खुले हुए पोर्स को भी ठीक करने में मददगार होता है। नींबू में ब्लीचिंग गुण पाया जाता है, जिससे यह त्वचा के दाग धब्बों को दूर करके उसे प्राकृतिक ग्लो देती है। फ्रेंड्स, इस फेस पैक को आपको 10 मिनट के लिए अपने चेहरे पर रखना है। 10 मिनट के बाद आप इसे ठंडे पानी से वॉश कर लें। फ्रेंड्स, अंडे की सफेदी त्वचा के खुले रोम छिद्रों को कसती है, जिससे ढीली स्किन कस जाती है। झुर्रियों वाली त्वचा के लिए यह एक बढ़िया फेस पैक है। इस फेस पैक को आप हफ़्ते में दो बार यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी? इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और अंत में मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.